Latentview के बम्पर IPO लिस्टिंग के बाद क्या ये अभी भी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है? तो मेरा पर्सनल पर्सपेक्टिव एग्जैक्टली हम ये वीडियो में कवर करने वाले हैं latentview के शेयर के Fundamental Analysis के साथ साथ। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए चलिए latentview का डिस्कशन शुरू करते हैं। Latentview के कोर बिजनेस का डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले नीचे कमेंट में मुझे बताइए कि क्या आपके पास ये शेयर IPO से है या आप इसे अपने पोर्टफोलियो के लिए इवैल्यूएट कर रहे हो। सबसे पहले अगर मैं latentview के बिजनेस की बात करूं तो ये प्योर प्ले एनालिटिक्स कंपनी है और एनालिटिक्स एक बजिंग एरिया है पूरे टेक्नोलॉजी के इकोसिस्टम में। ये अपने डिजिटल एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म को ड्राइव करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग यूज करते हैं। दोस्तों इनके चार मेजर वर्टिकल्स हैं। सबसे पहले कंसल्टिंग आता है, जहां पे ये क्लाइंट्स के बिजनेस प्रॉब्लम्स के लिए कंसल्ट करते हैं और उसके लिए एनालिटिकल सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं। दूसरे वर्टिकल में डेटा इंजीनियरिंग आता है, जहां पे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में ना एक पूरी डेटा मैनेजमेंट बहुत प्रॉपर होना ज़रूरी है। कौन-कौन से सोर्सेज से डेटा आ रहा है और वो कितना सिंक में और प्रॉपरली मैनेज्ड है। तीसरा इनका बिजनेस वर्टिकल बिजनेस एनालिटिक्स का है, जहां पे ये अलग-अलग फंक्शंस जैसे कि मार्केटिंग, फाइनेंस, इनके लिए एनालिटिकल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। और चौथा इनका वर्टिकल डिजिटल सॉल्यूशन का है, जहां पे ये ऑटोमेशन जैसी सर्विसेज क्लाइंट्स के लिए प्रोवाइड करते हैं। एक बहुत ही अच्छी बात इनके बिजनेस में ये है कि पूरा इनका business model client relationship based focused है। बहुत सारे कस्टमर्स के साथ इनके एक लॉन्ग टर्म वर्किंग रिलेशंस है और फॉर्च्यून 500 में से 30 कंपनी को ये केटर करते हैं। ऐसे बिजनेस मॉडल का पता है सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होता है? इनके पास मैसिव ऑपरेटिंग लेवरेज होता है। सरल भाषा में जैसे जैसे धंधा आएगा ना, खर्चे उस हिसाब से या कैपिटल एक्सपेंसेस नहीं बढ़ेंगे। एक और पॉजिटिव फैक्टर दोस्तों, 2024 तक डेटा एनालिटिक्स की इंडस्ट्री 18% के सीएजीआर से बढ़ने वाली है। तो इन जनरल ये पूरी इंडस्ट्री के लिए ये बहुत ही पॉजिटिव नंबर है। ये तो सारी अच्छी बातें हो गई, पर इनके बिजनेस में कुछ रिस्क भी है। टॉप 5 क्लाइंट 59% रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करते हैं। इनफैक्ट इनका जो टॉप क्लाइंट है ना, वो अप्रोक्सीमेटली 20% रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करता है। इसके साथ साथ 90% रेवेन्यू सिर्फ एक ज्योग्राफी यानी कि यूएसए से आता है। सिर्फ इतना ही नहीं, 80% रेवेन्यू सिर्फ दो बिजनेस वर्टिकल्स यानी कि टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्रियल एरिया कंट्रीब्यूट करते हैं। तो यहाँ पे ज्योग्राफिक, कस्टमर और सेगमेंट पे एक कॉन्सेंट्रेशन का बहुत बड़ा रिस्क है। किसी भी एक सेगमेंट, कस्टमर या ज्योग्राफी पे इतना निर्भर रहना, ये मैं उतना पॉजिटिव नहीं मानता। यहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग और प्राइवेट कंपनीज जैसे कि म्यू सिग्मा, फ्रैक्टल, इनके साथ डायरेक्टली कॉम्पीट करते हैं। In fact major IT services company जैसे कि टीसीएस, एक्सेंचर, ये भी कॉम्पीट कर सकते हैं latentview के साथ, जहां तक बिजनेस की बात है। फाइनेंशियली भी अगर मैं देखूं तो पिछले दो सालों में यानी कि 2019 से लेकर 2021 तक सेल्स ग्रोथ थोड़ी सी नॉमिनल रही है। ये पीरियड में इनकी सेल्स ग्रोथ 3% के सीएजीआर से हुई है, तो ये उतना बड़ा नंबर नहीं है दोस्तों। लास्ट ईयर इन्होंने 305 करोड़ का बिजनेस किया।
ये साल पहले क्वार्टर में ऑलरेडी ये 88 करोड़ की सेल कर चुके हैं। तो अगर मैं ये 88 करोड़ को आगे और आने वाले तीन क्वार्टर में एक्स्ट्रापोलेट करूँ तो ये लगभग सालाना 350 करोड़ का रेवेन्यू हुआ। तो अगर ये अजम्पशन ट्रू हुआ तो ये तो पॉजिटिव रहेगा, पर कोई भी डिसीजन लेने से पहले इनके क्वार्टर टू यानी कि सितंबर तक के नंबर्स देखना बहुत जरूरी है। जहां तक मैं प्रॉफिट के ग्रोथ रेट की बात करूं तो यहाँ पे इनकी ग्रोथ 24% के सीएजीआर की रही है पिछले दो सालों में, तो ये एक अच्छी ग्रोथ रेट है। लास्ट ईयर इन्होंने 90 करोड़ का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स किया था। ये साल पहले क्वार्टर में इन्होंने 22 करोड़ का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स किया है। तो अगेन सेल्स की तरह अगर मैं ये 22 करोड़ को आगे जाके पूरे साल भर में एक्स्ट्रापोलेट करूं तो ये 88-90 करोड़ के अराउंड आएंगे। तो ये तो फ्लैट ग्रोथ हुई। इसीलिए यहाँ पे इनके क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को एक बार देखना बहुत जरूरी हो जाता है कुछ भी कंक्लूड करने से पहले। और सिर्फ नंबर्स ही नहीं, मैनेजमेंट आगे हमें कितना गाइड करता है कि कितना ग्रोथ वो आगे आने वाले टाइम में एंटिसिपेट कर रहे हैं, इसे भी ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी होगा। इनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 30% से ज़्यादा है, जो बहुत ही अच्छा नंबर है। स्टैंड अलोन अगर मैं इसका रिटर्न रेशियोज देखूं तो 22% का रिटर्न ऑन इक्विटी, 26% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, ये हो सकता है हमें बहुत अच्छा नंबर लगे। और नो डाउट ये अच्छे नंबर्स है भी, पर अब अगर मैं इसे कंपेयर करूं हैप्पीएस्ट माइंड से, जिसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 34 और रिटर्न ऑन इक्विटी 39 है, या कंपेयर करूं Tata Elxsi के साथ जिसका आर ओ ई 29 के अराउंड है और रिटर्न ऑन कैपिटल 40 के अराउंड है, तो हो सकता है मुझे शायद ये नंबर्स एवरेज लगे इन दैट केस. एक चीज़ हमारी यहाँ पे ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है, हो सकता है ये शायद डायरेक्ट कंपेरेबल कंपनीज नहीं हो, पर ये एक सिमिलर टेक्नोलॉजी के सेक्टर में ऑपरेट करते हैं, तो एक आइडिया लगाने के लिए ये कंपैरिजन दोस्तों उतना बुरा भी नहीं होगा। इनफैक्ट जहां तक मैं वैल्यूएशंस की बात करूँ ना, तो सबसे पहले प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल देखते हैं, मतलब एक रुपए की कमाई के लिए आप मार्केट में कितना प्रीमियम दे रहे हो। Tata Elxsi 80 के प्राइस अर्निंग मल्टीपल पे चल रहा है, हैप्पीएस्ट माइंड 111 के पीई रेशियो पे है, और जहां तक मैं latentview की बात करूं तो ये 150 के प्राइस अर्निंग मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों पर्सनली मुझे ये बहुत एक्सपेंसिव लगता है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो की तरह ही प्राइस टू सेल्स रेशियो भी एक रुपए की बिक्री या एक रुपए की सेल्स के लिए आप मार्केट में कितना प्रीमियम दे रहे हो ये दिखाता है। तो यहाँ पे Tata Elxsi के लिए ये प्रीमियम यानी कि प्राइस टू सेल्स रेशियो 17 के अराउंड है, Happiest minds का प्राइस टू सेल्स रेशियो 20 के अराउंड है, और जहां तक मैं latentview की बात करूं तो इनका प्राइस टू सेल्स रेशियो 45 टाइम्स है दोस्तों। तो प्राइस अर्निंग मल्टीपल की तरह ही प्राइस टू सेल्स मल्टीपल में भी मुझे ये कंपनी बहुत महंगी लगती है। नो डाउट आने वाले क्वार्टर में जैसे जैसे सेल्स और अर्निंग्स बढ़ेगी ये मल्टीपल्स मॉडरेट होंगे, पर इसके लिए हो सकता है थोड़ा टाइम लगे या तो कंपनी को बहुत फास्ट ग्रो करना होगा।
मेरा पर्सनल पर्सपेक्टिव शेयर करने से पहले एक डिस्क्लेमर, ये वीडियो या एनालिसिस किसी भी तरह का रिकमेंडेशन नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। So please consult your financial advisor before any investment decisions. तो नो डाउट LATENTVIEW एक बहुत अच्छी स्टोरी है जहां तक एनालिटिक्स की बात है, या इनफैक्ट अगर मैं बात स्मॉल कैप टेक्नोलॉजी कंपनीज की भी करूं, और ये एक ऐसा शेयर है ना जो मैं अपने वॉच लिस्ट पे डेफिनेटली रखूंगा। इसके IPO में भी मैंने अप्लाई किया था पर ये मुझे अलॉट नहीं हुआ, पर इसका ये मतलब नहीं है कि अब मैं मार्केट से इसे खरीदने की जल्दी में हूँ। पर्सनली मुझे इसके वैल्यूएशन मल्टीपल्स अब एक्सपेंसिव लगते हैं और यहाँ पे मैं जेन्युइन इन्वेस्टिंग के मुकाबले FOMO ज़्यादा फील कर रहा हूँ, यानी कि फियर ऑफ मिसिंग आउट। एक अच्छी स्टोरी होने के कारण मैं इसको नो डाउट कॉन्स्टेंटली तो इवैल्यूएट करता ही रहूँगा, पर एटलीस्ट मैं इनके क्वार्टर टू के रिजल्ट और मैनेजमेंट की कमेंट्री सुनना चाहूँगा डायरेक्शनली आगे बढ़ने से पहले। और वो लकी इन्वेस्टर्स जिनको ये IPO एलोकेट हुआ है और वो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड है, तो ये बहुत अच्छी स्टोरी है। पर्सनली अगर मुझे ये एलोकेट होता तो मैं इसे डेफिनेटली होल्ड करता, क्योंकि अगर मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ ना तो मैं मार्केट को उतना टाइम नहीं करूँगा। हो सकता है करेक्शन आए या करेक्शन नहीं भी आ सकता, पर ये टाइमिंग और एंटिसिपेशन के चक्कर में ना कभी-कभी बहुत अच्छा स्टॉक हाथ से निकल जाता है। ये वाला पर्सपेक्टिव लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए था और यहाँ पे एक लंबा नजरिया रखना बहुत ज़रूरी है। लॉन्ग टर्म के लिए वो स्टॉक्स जो अपने बेंचमार्क इंडाइसिस जैसे कि निफ्टी इसको आउट परफॉर्म करती है और उससे कम वोलेटिलिटी रखती है, वैसे स्टॉक्स को इवैल्यूएट करना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसी 10 हाई अल्फा और लो बीटा स्टोरीज मैंने ये वीडियो में कवर की है, तो इसे डेफिनेटली चेक कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा।